Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. Friends, आज की हमारी रेसिपी है ढोकले, लेकिन आज हम इसे कुछ डिफरेंट स्टाइल में बनाएंगे। हम इन्हें दो कलर में बनाएंगे, साथ ही हम इन्हें दो टेस्ट वाले बनाएंगे। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसमें हमने बिल्कुल भी फूड कलर का यूज़ नहीं किया है। यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ एक ग्राइंडिंग जार में आधा कप मटर और हरी धनिया ली है। तो हरी धनिया कुछ ज़्यादा लेना है, इससे ही इसमें हरा कलर आएगा। और तीन से चार लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक हरी मिर्च ली है। और अब हम इसमें एक चौथाई कप पानी डाल देंगे, जिससे कि हम इसे बहुत अच्छे से ग्राइंड कर सकें। तो इसे ढक्कन लगाकर हम ग्राइंड कर लेंगे और इसे बिल्कुल चिकना ग्राइंड करना है। तो यहाँ हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो देखिए कुछ इसी तरह से इसका पेस्ट होना चाहिए। और हमने यहाँ दो बाउल लिए हैं, तो दोनों बाउल में आधा आधा कप सूजी डाल देंगे और एक बाउल में हम आधा कप बेसन और दूसरे बाउल में ये जो मटर हमने ग्राइंड किया है वह डाल देंगे। और अब हम दोनों बाउल में आधा आधा कप दही डालेंगे। और इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च, लेकिन याले में नहीं डालेंगे क्योंकि इसमें हमने हरी मिर्च डाली थी ग्राइंड करते समय। और दोनों बाउल में एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल देंगे और आधा आधा चम्मच दोनों में नमक डाल देंगे। और अब हम इस वाले बैटर को मिक्स कर देंगे। तो इसे हमने मिक्स कर दिया है और इसे ढककर रेस्ट करने के लिए एक घंटे तक छोड़ देंगे, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। और अब इस वाले बैटर में हम एक चौथाई कप पानी डालेंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे और इसे भी ढककर एक घंटे के लिए रेस्ट करने रख देंगे। और अब एक घंटे बाद हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है और इसमें दो से ढाई ग्लास के करीब पानी डाल देंगे और इसमें एक स्टैंड रखेंगे। स्टैंड की जगह आप प्लेट भी रख सकते हैं और इसे ढक देंगे और पानी को गर्म होने देंगे।
और जब तक के लिए पानी गर्म हो रहा है, तब तक हम दूसरी तैयारियाँ कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर एक प्लेट ली है और उसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और सबसे पहले ये वाला बैटर लेंगे। ये अभी थोड़ा गाढ़ा है तो इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसे दो मिनट तक के लिए एक ही डायरेक्शन में अच्छे से फेंट लेंगे। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे। और बेकिंग सोडा डालने के बाद इसे सिर्फ हल्के हाथ से मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं है। और अब इस बैटर को प्लेट में डाल देंगे। तो यहाँ ऑयल से ग्रीस की हुई प्लेट में हमने बैटर डाल दिया है। और अब इस प्लेट को इस तरह से घुमाते हुए इसका बैटर फैला देंगे। और अब ये जो कढ़ाई में पानी गरम किया था, उसका ढक्कन हटा देंगे और इसमें यह बैटर वाली प्लेट रख देंगे। और इसे ढककर सात मिनट तक के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे। और अब हम यहाँ पर यह दूसरा बैटर ले लेंगे और इसमें भी थोड़ा पानी डालेंगे क्योंकि ये थोड़ा गाढ़ा है। और इसे भी मिक्स करने के बाद एक ही डायरेक्शन में दो मिनट तक के लिए फेंट लेंगे। और अब इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। और अब हम कढ़ाई का ढक्कन हटा लेंगे। और जब यह ऊपर से अच्छे से ड्राई हो जाए, इसका मतलब यह दूसरा बैटर डालने के लिए तैयार है तो इसे हाथ से इस तरह से छूकर देखेंगे, ये हाथ में चिपका नहीं, इसका मतलब ये तैयार है। और इसमें साइड से थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि पानी थोड़ा कम हो जाता है। और अब इसके ऊपर ये दूसरा वाला बैटर डाल देंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे। तो इस बैटर को हमने अच्छे से फैला लिया है और अब इसे भी ढककर लगभग 12 मिनट तक के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे। और इसे पकाते हुए हमें 12 मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसका ढक्कन हटा लेंगे।
और यह पका है या नहीं, यह चेक करने के लिए इस पर एक नाइफ़ डालेंगे। और नाइफ़ बिल्कुल क्लीन निकला है, इसका मतलब यह तैयार है। तो इसे दो तीन मिनट के लिए थोड़ा ठंडा कर लेंगे और दो तीन मिनट बाद इसमें कट लगा देंगे। तो इसे चौकोर शेप में कट कर लेंगे। तो हमने यहाँ ढोकलों को चौकोर शेप पे कट कर लिया है और अब हम इसमें तड़का लगाएँगे। तो तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ एक कढ़ाई ली है और उसमें तीन से चार चम्मच ऑयल डाल दिया है। और अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच तिल डाल देंगे। एक हरी मिर्च, आठ से दस करी पत्ते और एक मिनट तक इसे भून लेंगे। और अब इसमें एक चम्मच चीनी डालेंगे, एक चौथाई कप पानी और एक बड़ा चम्मच इसमें नींबू का रस डाल देंगे। और अब इसके बाद गैस ऑफ कर देंगे और इस तड़के को ढोकलों पर डालेंगे। तो यहाँ चम्मच से इस तरह से फैलाते हुए तड़का लगा देना है और यहाँ हमने तड़का लगा दिया है और अब हम ढोकले बाहर निकालेंगे। तो ये हमने एक ढोकला निकाल लिया है और देखिए यह देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है, साथ में यह टेस्टी भी है। आई होप कि आपको आज की हमारी यह रेसिपी पसंद आई होगी। यदि पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.